के लिए एक बड़ा आंदोलन पिछले कई वर्षों से चला रहे हैं। आज मेरे साथ कार्यक्रम का हिस्सा है। बंधु जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद
जब पिछली बार आपसे बात हुई थी और Congress का घोषणा पत्र आया था, हालांकि माफी मांग ली है राजपूत जी ने,
नहीं, माफी नहीं, हमने आपको करेक्ट किया है। माफी किस बात की? हमने कोई गलती थोड़ी की। हमने तो कहा कि चूक हुई, इसको ये आ रहा है अब।
मुझे तो लगा बड़प्पन में सर मांगोगे।
नहीं नहीं, माफी नहीं, बात चूक हो जाती है वो।
खैर, आज Samajwadi Party का घोषणा पत्र आया, उन्होंने कहा ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करेंगे। आप सहमत हैं इससे? क्या ये लागू कर पाएंगे?
जी। आ, मैं तो सबसे बड़े धन्यवाद देना चाहूँगा Samajwadi Party को, क्योंकि उन्होंने पुरानी पेंशन के मामले को, निजीकरण के मामले को, अग्निवीर के मामले को उन्होंने अपने शामिल किया है। और ये ये पहली बार नहीं, दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में भी Samajwadi Party थी जिसने इसको घोषणा पत्र में रखा और ये फिर राष्ट्रीय मुद्दा बना। और उसके बाद फिर Congress ने उसको अख्तियार किया, हिमाचल में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में लागू किया। तो ये पुरानी पेंशन जैसा विषय महत्वपूर्ण है। हम इसको अगर अर्थशास्त्र के नज़रिए से देखेंगे तब भी हम इसको उचित मानेंगे, अगर इसको नैतिकता बस देखेंगे तब भी उचित मानेंगे, और अगर आप सामाजिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से देखेंगे तो भी उचित है। और हर दृष्टिकोण से पुरानी पेंशन, मैं इसी साथ सवाल करता हूं, जो लोग पुरानी पेंशन सवाल उठाते हैं, सबसे पहले जो लोग लेते हैं वो लोग अपने सवाल क्यों नहीं उठाते? इस देश का माननीय एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन चार चार पेंशन लेता है तब सवाल नहीं उठता है। एक देश के अर्धसैनिक बलों पेंशन मिलती है, उठता है। और मुझे इस बात की खुशी है कि मैं अर्धसैनिक बलों के शब्द को मैं Samajwadi Party, उन्होंने इसको पैरामीट्रिक को जोड़ते हुए
पर ये कोई राष्ट्रीय मुद्दा बना नहीं, इतने चुनाव आए गए, आप लोग कोई प्रभाव नहीं छोड़ पाए, आपका मुद्दा कोई
नहीं प्रभाव छोड़े हैं छोड़ा हूं।
क्या प्रभाव है?
जिससे अगर UTTAR Pradesh से हम बात करें तो पिछले तीन सौ बारह सीटों पर पोस्टल बैलेट में, देखिए का जो भाग है वो उसका जिम्मेदार होगा। <coughs> तीन सौ बारह सीटों पर पोस्टल बैलेट में Samajwadi Party ने घोषणा पत्र रखा तो जीती है। अभी अगर लेटेस्ट की बात करें, हिमाचल में पंद्रह परसेंट वहां कर्मचारी है और पूरी की पूरी ओ पी एस पर सरकार बदली है। कर्नाटका में सरकार में आया।
उन्नीस साल हो गए इस योजना को बंद किए, दो हज़ार पाँच में शायद बंद हुई थी ना, तो अब इतना वक्त बीत गया, आर्थिक बोझ बहुत अधिक आएगा, कोई कैसे लागू कर पाएगा इसको?
जी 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 मैं
इसकी फाइनेंशियल वायबिलिटी नहीं बन रही है।
नहीं मैं सर बता रहा हूं कि चलो बिल्कुल
और ये मुद्दा कुछ लोगों को आकर्षित करता है, बट पब्लिक एट लार्ज इसका कोई इंपैक्ट नहीं है बंधु जी।
नहीं नहीं है, मैं बता रहा हूं आर्थिक बिल्कुल नहीं आएगा। अगर ओ पी एस और एन पी एस को जो लोग समझ लिए हैं, ओ पी एस पर जितना पैसा जा रहा है उससे कम पैसे पे ये, ये उससे ज्यादा एन पी एस पे जा रहा है, क्यों? इसको कारण बता दें। अर्थशास्त्र के हम अर्थशास्त्री नहीं, लेकिन फिर जो अध्ययन है मेरा
उस पर किसी दिन और कर लेंगे। मुझे ये बताओ कि ये कह रहे हैं क्या है,
ये, मैं तो इनका भी स्वागत करता हूं।
इनका पढ़ा था इनका घोषणा पत्र, तो आप तो कह रहे थे कि ये बड़ा लागू कर रहे हैं, इन्होंने तो हलो भी नहीं किया।
हाँ पढ़ा मैंने, हाँ ये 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 Congress का
और मैंने कहा भाई चलो सॉरी बोल दो, तो कैसा गुर्रा रहे थे।
नहीं, ये Congress का ब्लेंडर मिस्टेक था। जो सरकार जो सर, जो जो पार्टी ब्लेंडर मिस्टेक था, जो पार्टी चार राज्यों में, मैं हम ही कह रहे जो वो पार्टी चार राज्यों में दे चुकी हो और उससे उसको रख ना पाए, लिख ना पाए, ये तो बहुत बड़ा मिस्टेक है।
क्या क्या सर, मिस्टेक ब्लंडर ही होती है सर।
लेकिन अच्छा है, खुशी है, मैं स्वागत करता हूं कि उन्होंने इसको स्वीकार किया और उन्होंने लाइव कहा है कि वो आने वाला है और आ रहा है, तो हम उसका स्वागत करते हैं। और हम अन्य राजनीतिक दलों से भी कहते हैं कि इस विषय से भागने के बजाय इस विषय पर चिंतन करें, मंथन करें और बाकायदा चाहे आर्थिक रूप से चाहे जिस रूप से उसको बैठकर चिंतन करें। जैसे प्रधानमंत्री साहब हैं, प्रधानमंत्री जी खुद पेंशन लेते हैं और देश के अर्धसैनिक बलों को पेंशन नहीं करेंगे, ये कौन सा ये कौन सी नैतिकता है? ये किसी तरह से दृष्टिकोण नहीं है। निजीकरण का सवाल है।
All right, Thank you, बहुत शुक्रिया आपका। मैं इस पर चर्चा को आगे बढ़ाऊंगा। I P Singh ji मेरे साथ।